हाय फ्रेंड, जैसे कि आपको पता है कि dry cough और wet cough दो टाइप की खांसी रहती है और और बहुत सारे टाइप की रहती है और मेनली यही ज़्यादा मेजोरिटी में पाई जाती है पेशेंट्स के अंदर। तो wet cough में डॉक्टर कौन से cough syrup रिकमेंडेड करते हैं और dry cough में कौन से cough syrup रिकमेंडेड करते हैं और इनका डोज क्या रहता है और डॉक्टर किन किन केस में क्या क्या रिकमेंडेड करते हैं, तो वो सब बातें इस वीडियो में मैं शेयर करूंगा। जैसे कि आपको पता है कि सर्दियों के दिन में कफ होना एक नॉर्मल बात है, कफ और खांसी सर्दी वगैरह होना एक नॉर्मल बात है, तो उसके बारे में बात करूंगा। तो इस वीडियो में मैं इसका यूजर्स, बेनिफिट, साइड इफेक्ट, कैसे यूज होता है, ड्रग कैसे काम करेगा, सेफ्टी एडवाइस क्या रखने का है, डोज मिस हो जाए तो कैसे लेने का और इसका सब्स्टिट्यूट कौन कौन सा अवेलेबल है, तो वो सब बातें इस वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूँ ताकि आपको dry cough और wet cough के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल सके। तो यह वीडियो केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए है, कोई भी मेडिसिन या कोई भी दवाई लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर ले। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं एक छोटा सा इंट्रो के बाद। जैसे कि आपको पता है कि wet cough जो कि गले के अंदर रहता है, जिसके अंदर बलगम निकलता है, कफ निकलता है, और dry cough जो कि एक सूखी खांसी रहती है, जो कि खांसी रहती है पर कफ वगैरह नहीं निकलता है। तो wet cough होता है तो डॉक्टर के द्वारा रिकमेंडेड किया हुआ ना सिरप जो कि अस्थालिन ई एक्स रहता है, एस्कोरिल एल रहता है, ब्रोमजेडेक्स रहता है, अम्ब्रोलाइट्स एस रहता है और एस्कोरिल एल एस रहता है। तो ये सब cough syrup जो कि रिकमेंडेड किया जाने वाला सिरप है, जो कि wet cough में यूज़ होते हैं, जो कि क्या करते हैं कि कफ को बाहर निकालने में यूज़ होता है। और dry cough के अंदर यूज़ होने वाला cough syrup जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोफिन रहता है वो dry cough रहता है। जैसे कि एस्टाकाइन डी एक्स जिसके अंदर डेक्स्ट्रोमिथोफिन है, एस्कोरिन डी प्लस सिरप जो कि इसके अंदर भी एस्कोरिन वगैरह रहता है, और ग्रीन लिंटस और चेरी कॉप और एम्ब्रोलाइट डी cough syrup जो कि ये सब cough syrup जो कि wet cough में यूज़ होते हैं, जो कि dry cough में यूज़ होते हैं, जो कि सूखी खांसी में यूज़ होते हैं। तो इन दोनों cough syrup में ये डिफरेंस है कि जो डेक्स्ट्रोमिथोफिन है जिसके अंदर डी एक्स लिखा रहता है वो dry cough में यूज़ होता है, और अदर cough syrup जो कि wet cough में यूज़ होता है। तो इन सब का मैंने इंडिविजुअली रिव्यू किया हुआ, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हो अगर आपको किसी भी प्रोडक्ट का इंडिविजुअली रिव्यू देखना है। तो इस प्रोडक्ट के बारे में अगर आपको कुछ भी डाउट रहे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, अदरवाइज जो डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी है वहाँ पे पूछ सकते हो। चैनल पे और वीडियो पे पहली बार आप विजिट किए हो तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल आइकन है उसको दबाएं ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक एक नोटिफिकेशन पहुँच जाए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।